हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला मैं यहाँ पे कुछ और कमाल के फीचर्स हैं जो कि नेक्स्ट अपडेट में आ रहे हैं। काफी सारे फीचर्स की हम बात करेंगे, चाहे वो यहाँ पे ड्रैगन बॉल जी का थीम मोड हो, अल्टीमेट्स हो, एक्सूट हो, काफी सारी चीजें यहाँ पे रिवील हो चुके हैं। तो एक एक करके आपको मैं सबके बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे फीचर आता है एक नई गन। फाइनली दोस्तों यहाँ पे एक और गन गेम के अंदर इंट्रोड्यूस होने वाली है। ये जो गन है ये ए आर कैटेगरी की यहाँ पे गन होगी, एस थर्टी टू इसका नेम होगा और, और यहाँ पे सेवन पॉइंट सिक्स टू का जो एमओ है यहाँ पे यूज करेगी। और ये वाली जो गन है आपको ये सारे मैप्स में मिलेगी, चाहे रैंगल, नूसा, लिविक, मिरामार, विकेंडी, सैनॉक, सब पे यहाँ पे जो गन है ये ऐड होने वाली है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे जो गन का ओवरऑल यहाँ पे जो मॉडल है वो किस तरीके से है। पीसी पे यहाँ पे काफी टाइम पहले गन आई थी, लेकिन अब इसको मोबाइल पे भी यहाँ पे फाइनली डाल दिया है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो गन है हमारी नई वो दिखती है। देखने से लगता है कि यहाँ पे जो M4 है और उसके बाद यहाँ पे जो एम सेवन सिक्स टू है उसको कंबाइन करके बनाया गया है। तो गन का रिकॉल काफी ज्यादा आप इसको देख सकते हो। यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ इसका आयरन साइट। आयरन साइट के बाद अगर मैं इसको यहाँ पे शूट करता हूँ, देख सकते हो यहाँ पे जो रिकॉल है वो गन का काफी ज्यादा आ रहा है यहाँ पे। बाकी 7.62 की गन है तो डैमेज यहाँ पे काफी अच्छा करने वाली है। और बाकी सारी एआरस की तरह ही आप इस पे जो अटैचमेंट्स हैं वो वो यहाँ पे लगा सकते हो। सिक्स एक्स यहाँ पे स्कोप लग जाएगा। और इस गन का यहाँ पे ऑलमोस्ट 3.2 सेकंड जो रिलोडिंग टाइम है वो यहाँ पे होने वाला है। तो एक काफी पावरफुल सी गन है, नेक्स्ट अपडेट में आ रही है। Then दोस्तों नेक्स्ट फीचर से पहले आप देख सकते हो फाइनली यहाँ पे जो एक्सूट का फुल लुक है वो यहाँ पे रिवील हो चुका है। जो नया एक्सूट आने वाला है मेमोरिस एक्सूट सेवन स्टार वाला, तो उसको देख सकते हो। यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो पूरा ये एक्सूट है वो दिखने का। एक्सूट से थोड़ा थोड़ा यहाँ पे एनिमे टाइप का जो फील है, लुक है वो आ रहा है। और इमेज में आप जो फॉर्म देख रहे हो I think वो इसकी अल्टीमेट फॉर्म ही है। तो एक पर्पल और थोड़े से व्हाइट थीम के साथ जो एक्सूट है वो आने वाला है। Then इसके बाद दोस्तों फाइनली जिसका काफी लोगों को यहाँ पे 2022 से वेट था वो यहाँ पे आ चुका है। जो ड्रैगन बॉल जी का यहाँ पे मोड है वो गेम के अंदर आने वाला है नेक्स्ट अपडेट में। तो Dragon Ball Z super theme mode है, इसके अंदर आपको सबसे पहला जो फीचर देखने को मिल रहा है वो इसका स्पॉन आइलैंड ही है, जहां पे आपको काफी सारी यहाँ पे जो ड्रैगन बॉल सुपर यहाँ पे जो एनिमे में यहाँ पे काफी सारी बिल्डिंग्स हैं तो वो आपको उसका जो रेप्लिका है वो देखने को मिल रहा है। देख सकते हो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से स्पॉन आइलैंड बनाया गया नेक्स्ट अपडेट का। Then इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो हमारा नेक्स्ट फीचर है वो है ड्रैगन बॉल जी का पीओआई। ड्रैगन बॉल जी का एक विलेज है जो कि आपको देखने को मिलेगा एरांगल मैप पे। ये वाला मोड वैसे यहाँ पे नूसा और लिविक के अंदर भी आने वाला है और साथ में सैनॉक के अंदर भी जो मोड है ये आने वाला है। लेकिन अभी के लिए आप एरांगल में देख सकते हो यहाँ पे आपको यहाँ पे जो शेल्टर है, उसके अलावा यहाँ पे जो क्वारी के पास यहाँ पे जो पीओआई है नेक्स्ट अपडेट का एक हॉट ड्रॉप होगा जहाँ पे काफी सारे लोग यहाँ पे लैंड करेंगे। वहां पे आपको एक ड्रैगन बॉल जी का जो विलेज है वो देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको काफी सारी यहाँ पे जो ड्रैगन बॉल सुपर की यहाँ पे जो टीजर भी आया था तो उसमें जो कुछ बिल्डिंग्स थी वैसी कुछ यहाँ पे सिमिलर एक राउंड टाइप की जो बिल्डिंग्स है वो यहाँ पे डाली गई हैं। उनके काफी अच्छे यहाँ पे मॉडल्स हैं, देख सकते हो। कुछ यहाँ पे कैबिनेट्स भी यहाँ पे हैं और इसी जगह पे एक ट्रैक्टर का मॉडल भी आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी शायद ड्रैगन बॉल जी से कुछ रिलेट होगा इसका। तो यहाँ पे आपको अच्छी खासी जो लूट है वो यहाँ पे मिलने वाली है और नेक्स्ट अपडेट का एक मेजर हॉट ड्रॉप होगा। दोस्तों हमारे यहाँ पे जो नेक्स्ट फीचर है वो है Dragon Ball Super trial wish. ये सबसे खतरनाक चीज होने वाली है इस पूरे वीडियो की। देख सकते हो आप यहाँ पे जो विलेज में लैंड करोगे तो आपको जगह जगह पे यहाँ पे क्रेट्स मिलेंगी। आपको उन क्रेट्स को खोल के यहाँ पे जो टोटल सात यहाँ पे जो ड्रैगन बॉल है वो यहाँ पे कलेक्ट करनी है। सातों के साथ तो यहाँ पे आपको अलग अलग क्रेट में मिलेगी। अगर आपको सारी बॉल्स यहाँ पे नहीं मिलती हैं तो आप यासनाया या फिर जॉर्जोपोल में जाकर सर्च कर सकते हो, वहां पे भी आपको कुछ इस टाइप की जो क्रेट्स हैं वो मिलेंगी। आपको इनको ओपन करना है और बॉल को यहाँ पे कलेक्ट करना है। और जैसे आप यहाँ पे साथ के साथ यहाँ पे अलग अलग टाइप की जो बॉल्स है वो यहाँ पे कलेक्ट कर लेते हो, या फिर आपके जो टीममेट्स हैं वो बाकी की बॉल्स कलेक्ट कर लेते हैं, तो आप सभी को यहाँ पे इस पॉइंट पे जाना है। और जैसे आप इस पॉइंट पे जाओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा बॉल यहाँ पे छोड़ने का। जैसे आप यहाँ पे सारी बॉल्स को प्लेस कर देते हो, खतरनाक सा एनिमेशन होता है कि यहाँ पे लेजर सा निकलता है। और उसके बाद यहाँ पे एक देख सकते हो भाई साहब क्या ड्रैगन निकला है, कितना शानदार लग रहा है यहाँ पे, कितना खतरनाक सा लग रहा है। पीछे लाइटनिंग हो रही है, पूरा ग्रीन कलर का ड्रैगन है वो निकलता है। तो जैसे यहाँ पे ड्रैगन निकलेगा आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा विश मांगने का, एक बटन पे टैप करने के बाद तो उसके बाद आप यहाँ पे विश मांग सकते हो। ड्रैगन आपको यहाँ पे कुछ एबिलिटीज देगा जो कि आप मैच के अंदर यहाँ पे यूज कर सकते हो। ये कौन सी एबिलिटीज है उनके बारे में हम आगे बात करेंगे। जैसे आप यहाँ पे ये ड्रैगन बॉल का ट्रायल कंप्लीट करते हो तो उसके बाद यहाँ पे कुछ क्रेट्स हैं वो खुलती हैं, तो इसको आप यहाँ पे ओपन कर सकते हो। आपकी पूरे यहाँ पे चार स्क्वाड मेंबर्स के लिए भर भर के यहाँ पे जो लूट है इसके अंदर वो दी हुई है, गिली सूट, ओम, एटेक्स और जितने भी यहाँ पे जो ड्रॉप वाली आइटम्स होती हैं वो सब कुछ यहाँ पे इसके अंदर आपको मिल जाएगा। Then दोस्तों नेक्स्ट फीचर से पहले देख सकते हैं यहाँ पे जो नेक्स्ट अपडेट के अल्टीमेट्स हैं, एक यहाँ पे ये आने वाला पूरा एक डिस्को डांसर टाइप का जो अल्टीमेट है वो सेट है। पूरा <laughs> हेयर स्टाइल देख सकते हो क्या अजीब सा है। साथ में इसके जो एम टू फोर की स्किन आने वाली है तो उसका आपको जो अल्टीमेट या फिर लेवल सेवन है वो दिख रहा है। और पीछे इसकी जो लूट क्रेट है काफी कलरफुल सी पार्टी थीम्ड होने वाली है पूरी, तो काफी अच्छा लग रहा है यहाँ पे जो एम टू फोर और यहाँ पे जो लूट क्रेट है वो। तो फिर यहाँ पे हमारे पास एक और अल्टीमेट है, ये देख सकते हो यहाँ पे, ये थोड़ा सा यहाँ पे सी से इंस्पायर्ड लग रहा है, तो जब एक्सूट आएगा तो उसी के आसपास मेरे ख्याल से आने वाला है ये। कुछ सी का ये प्रोटेक्टेड टाइप का लग रहा है यहाँ पे ये। इसकी भी जो लूट क्रेट आपको वो दिख रही होगी पीछे यहाँ पे गोल्डन कलर में है, गन स्किन इसके साथ यहाँ पे जो एम टू फोर की है वो आने वाली है। फिर दोस्तों यहाँ पे बात करें एबिलिटीज की, काफी सारी यहाँ पे एबिलिटीज इस मोड के अंदर ऐड की गई हैं। सबसे पहली एबिलिटी है यहाँ पे स्पीड रन की। ये वाली एबिलिटी आपको डिफॉल्ट मिलेगी, आप इसको सिर्फ बटन पर टैप करके यहाँ पे इसको एक्टिवेट कर सकते हो। आपका जो कैरेक्टर है यहाँ पे ड्रैगन बॉल जी के एनिमेशन को परफॉर्म करता है और उसके बाद यहाँ पे उसके बाद काफी देर के लिए यहाँ पे जो स्पीड रन की एबिलिटी है वो आती है, तो इसको आप यूज करके काफी दूर तक यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हो। बट एक चीज है, जब आप एबिलिटी को यूज करोगे तो आप यहाँ पे जो गन्स हैं उनको यहाँ पे यूज नहीं कर सकते, एक ही टाइम पे एक ही चीज यहाँ पे होगी। फिर यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट एबिलिटी है ये भी आपको डिफॉल्ट मिलेगी, डैश की एबिलिटी। इसको भी आप यहाँ पे तीन बार यूज कर सकते हो। तीन बार यूज करने के बाद जैसा पहले था एबिलिटीज पे कूल डाउन लगता था वो यहाँ पे लग जाता है, तो रीजनरेट के बाद आप उसको फिर से यहाँ पे यूज कर सकते हो। ये भी एक काफी कमाल की एबिलिटी है जो कि यहाँ पे ऐड हुई है इसके अंदर, तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे काम करती है। फिर दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट एबिलिटी है वो है ड्रैगन बॉल जी का एक पॉपुलर अटैक कामेहामे। तो, तो ये वाली एबिलिटी आपको ग्राउंड पे यहाँ पे पड़ी मिल जाएगी, आपको इसको बस पिक करना है और, और उसके बाद आपको यहाँ पे प्रेस करना है और then देख सकते हो बूम, ये रही हमारी एबिलिटी। काफी लोगों को यहाँ पे चीज पसंद आने वाली है और इस एबिलिटी को यूज करके आप एनिमी को भी यहाँ पे डैमेज कर सकते हो। अगर आप उसके हेड पे मारोगे नॉर्मली उसको यहाँ पे ज्यादा डैमेज होने वाला है, तो ये भी एक काफी कमाल की एबिलिटी है। नेक्स्ट अपडेट के अंदर आपको इस मोड के अंदर देखने को मिल जाएगी।
तो ये आपको कैसी लगी है चाहो तो मेरे को बताना कमेंट्स में जो एबिलिटी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट एबिलिटी से पहले आप देख सकते हो यहाँ पे जो नेक्स्ट अपडेट का Exclusive Treasure है तो उसके अंदर यहाँ पे ये वाला जो आउटफिट है, एक फीमेल टाइप का आउटफिट है, वो आने वाला है। तो काफी सही लग रहा है यहाँ पे ये। और then हमारे पास यहाँ पे जो नेक्स्ट अपडेट का परचेज बोनस है, देख सकते हो ये वाला जो सेट है परचेज बोनस में आएगा। फिर दोस्तों अब यहाँ पे जो हमारी नेक्स्ट एबिलिटी है वो है दोस्तों यहाँ पे फ्लाइंग टेक्निक। तो ये फिर से ड्रैगन बॉल जी से इंस्पायर्ड है। तो इसको यूज करने के लिए आपको कुछ इस टाइप का जो स्टोन है वो चाहिए। आप, आपको इसको अपने बैकपैक में रखना है और फिर आप इसको यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो। जैसे आप इसको एक्टिवेट करोगे तो आपका जो कैरेक्टर है दोस्तों वो यहाँ पे हवा में उड़ना स्टार्ट हो जाएगा जाएगा। तो ये भी एक काफी कमाल की एबिलिटी है जो कि नेक्स्ट अपडेट में आ रही है। देख सकते हो यहाँ पे मैं काफी आसानी से यहाँ पे ऊपर तक जा सकता हूँ और यहाँ पे एनिमी को यहाँ पे देख सकता हूँ कोई आसपास है या नहीं है। तो, तो इस एबिलिटी के साथ भी आप यहाँ पे गन को यूज नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे जो कामेहामे अटैक है आप उसको यहाँ पे यूज कर सकते हो और एनिमी को यहाँ पे डैमेज दे सकते हो उसको। तो इसमें काफी मजा आता है यहाँ पे फ्लाइंग के साथ यहाँ पे इसको यूज करने में। फिर दोस्तों हमारी यहाँ पे जो नेक्स्ट एबिलिटी है वो है सैंजू बीन हीलिंग। तो एक टाइप का यहाँ पे देख सकते हो बैग्स है, अगर आप इसको यहाँ पे उठाते हो उसके बाद इसको यूज करोगे तो आपका जो करेक्टर है वो यहाँ पे हील होगा, होगा उसका जो बूस्टर है वो फुल हंड्रेड परसेंट होगा। और साथ में जो पैक है ये आपको एबिलिटी देगा कि आप कितनी देर तक जो कामेहामे अटैक है या फिर जो फ्लाइंग वाली एबिलिटी है उसको यहाँ पे यूज कर सकते हो। जब भी आपको उनको यूज करना पड़ेगा तो इस बीन बैग को आपको पहले यहाँ पे कह सकते हो यूज करना पड़ेगा और उसके बाद जो एबिलिटीज आप उनको यूज कर सकते हो। फिर दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट फीचर है वो है एक न्यू व्हीकल। तो ये भी ड्रैगन बॉल जी से इंस्पायर्ड है, ड्रैगन बॉल जी का कैप्सूल है जो कि आपको इस अपडेट में देखने को मिल जाएगा। तो ये वाला भी काफी मस्त व्हीकल है, आप इसको यहाँ पे पानी पे और लैंड पे दोनों जगह चला सकते हो और कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखता है। टोटल यहाँ पे थ्री सीटर व्हीकल होगा। हालांकि यहाँ पे नॉर्मल यूएस डासिया से इसकी स्पीड कम ही है, लेकिन इसके पास एक स्पेशल एबिलिटी है जिसको आप यूज करके इसकी जो स्पीड है वो कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे काफी तेज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से होती है, एकदम से इसके पीछे यहाँ पे जेट पैक्स लग जाते हैं और यहाँ पे काफी तेज यहाँ पे भागता है ये। तो इसको यूज करके आप काफी आसानी से अपने टीम के साथ यहाँ पे मूव कर सकते हो और इसको इवन आप बाईसाइकिल की तरह अपने बैकपैक में यहाँ पे रख सकते हो। फिर दोस्तों यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट फीचर है वो है यहाँ पे ड्रैगन बॉल जी की एक स्पेशल बिल्डिंग। तो या तो ये ड्रैगन बॉल जी की स्पेशल बिल्डिंग है या फिर गाल्टा टावर जैसा कोई एक स्पेशल बिल्डिंग है वो यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट में ऐड होने वाली है। मेरे को आइडिया नहीं अगर यहाँ पे कोई ड्रैगन बॉल जी की बिल्डिंग है, आप बताना अगर आपको पता है तो। बट देख सकते हो आपको यहाँ पे इस लोकेशन पे एक बिल्डिंग देखने को मिलती है, एक काफी लंबा सा यहाँ पे जो टॉम्ब है, मीनार यहाँ पे बनाई हुई है। और जैसे आप इसके पास जाते हो तो आपका ऑप्शन आ जाएगा ऊपर जाने का। ऊपर यहाँ पे जो ड्रैगन बॉल जी की जो पावर्स हैं वो यहाँ पे पड़ी हुई है। तो मे भी यहाँ पे ड्रैगन बॉल जी की बिल्डिंग हो सकती है या फिर कोई स्पेशल बिल्डिंग होगी। और एक चीज यहाँ पे आप जैसे ही ऊपर आओगे तो आप यहाँ पे भी जो गन्स है उनको यहाँ पे यूज नहीं कर सकते अगर स्नाइपिंग की सोच रहे थे। फिर दोस्तों यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट फीचर है वो है एक और लोकेशन जहाँ पे आपको जो ड्रैगन, जहाँ पे आपको ड्रैगन बॉल जी का जो कामे हाउस है, जहाँ पे आपको ड्रैगन बॉल जी की एक और स्पेशल बिल्डिंग है वो देखने को मिलती है कामे हाउस। तो ये बिल्कुल यहाँ पे पानी के बीचों बीच थी, तो यहाँ पे आप जा सकते हो, देख सकते हो। मे भी ये भी ड्रैगन बॉल से इंस्पायर्ड हो सकता है, काफी मॉडर्न लुक का यहाँ पे जो घर है वो बनाया हुआ है। Then इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट फीचर है वो है एक नया टाइटल। नेक्स्ट अपडेट के अंदर एक और टाइटल आने वाला है Ultimate Fashion का। तो मिथिक फैशन पुराना हो चुका है, अब Ultimate Fashion आएगा। तो इसके लिए आपको फिर से और जो आउटफिट्स हैं वो यहाँ पे निकालने पड़ेंगे।
फिर दोस्तों यहाँ पे जो ड्रैगन बॉल जी का एक और मोड आ रहा है आर्केड में, वो भी यहाँ पे अब फाइनली कह सकते हो पूरे तरीके से आ चुका है। उसके अंदर भी आपको जो ड्रैगन बॉल जी के जो कैरेक्टर्स हैं वो देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो कैरेक्टर्स आने वाले हैं वो है यहाँ पे सन गोकू, उसके बाद वेगेटा, और देन हमारे पास यहाँ पे है अल्टीमेट गोहान, और, और उसके बाद यहाँ पे पिकोलो फ्रीजा। इन पांचों कैरेक्टर्स की यहाँ पे अलग अलग एबिलिटीज है जिनको आप यहाँ पे इस मोड को खेलते हुए यूज कर सकते हो। एबिलिटीज के बारे में आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया था। बाकी छोटा सा आप यहाँ पे लुक देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे जो कैरेक्टर्स हैं वो दिखते हैं। पहले हमारे पास यहाँ पर जो गोकू है काफी कमाल का लग रहा है यहाँ पे। इवन इसका यहाँ ड्रैगन बॉल जी सुपर का कोई व्हीकल होगा तो वो भी इन्होंने ऐड कर दिया पबजी के क्लासिक प्लेन की जगह। बाकी देख सकते हो यहाँ पे काफी कमाल का लग रहा है यहाँ पे जो गोकू है। ऐसे यहाँ पे बाकी सारे कैरेक्टर्स भी आपको इस मोड के अंदर देखने को मिल जाते हैं। देन इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के अंदर काफी सारी New Achievements हैं वो भी आने वाली हैं। यहाँ पे पहली यहाँ पे जो अचीवमेंट होगी वो आपको जो ड्रैगन बॉल का आर्केड मोड है उसके अंदर करना है। आपको यहाँ पे फ्रीजा, गोकू, वेगेटा, पिकोक्यो और अल्टीमेट गोहान बन के यहाँ पे तीन प्लेयर्स को एलिमिनेट करना है। तो ये काफी सिंपल सी अचीवमेंट, आपको हर एक कैरेक्टर में रह रह के तीन तीन प्लेयर्स को मारना और फिर ये जो अचीवमेंट है ये कंप्लीट हो जाएगी। और ऐसे में यहाँ पे जो सेकंड अचीवमेंट है वो ड्रैगन बॉल के थीम मोड की है। एक तो आपको ड्रैगन बॉल का ट्रायल है, यहाँ पे जो बॉल्स हैं उसको एक्टिवेट करना है एक बारी, और यहाँ पे कह रहे हैं कि समन शेरोन वन टाइम, तो शायद जो ड्रैगन है उसका नेम शेरोन है और उसको आपको एक बार समन करना है, तो यहाँ से ये वाला मिशन कंप्लीट होगा। और फिर यहाँ पे जो चार्जिंग ऑफ की है तो बीन बैग को यूज करना है, तो यहाँ से ये वाला मिशन भी कंप्लीट होता है। और एक जो कमियां अटैक है वो आपको करना है, तो इससे ये वाली जो अचीवमेंट है वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। और इसके आप जो रिवॉर्ड्स हैं, क्लासिक ओपन स्क्रैप्स है वो ले सकते हो। फिर यहाँ पे जो थर्ड अचीवमेंट है उसके अंदर आपको जो समर थीम मोड है वो खेलना होगा, और उसके अंदर जो डक्स हैं, डक्स के अंदर आपको यहाँ पे छह डक्स को एक साथ अटैच करना है। तो या तो आपको उन डक्स में से एक होना चाहिए या फिर आप जो डक को ड्राइव कर रहे हो तब भी जो आपकी जो अचीवमेंट है ये कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा वर्ल्ड ऑफ वंडर की भी यहाँ पे काफी सारी कुछ अचीवमेंट्स हैं वो आने वाली हैं, और मिथिक फैशन का तो लेवल ऐड हो ही रहा है जिसके बारे में आपको मैंने बता दिया है। और उसके अलावा यहाँ पे लास्ट में कुछ और ट्रेजर्स, Growing Pack और डेली पैक यहाँ पे आने वाले हैं। तो ये सारी जो स्किन्स हैं ये उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। बाकी यही था आज की वीडियो आपको जो दिखाना था। आप ज्यादातर यूट्यूब के रीति रिवाज हैं, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब वो करके जाना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।